तो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों यहाँ पे Realme का ग्लोबल Theme Store आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, यूनिवर्सल Theme Store जिसके बारे में यहाँ पे ColorOS7 लॉन्चिंग के समय बोला गया था वो यहाँ पे आ गया है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताऊंगा कि आपको इसे कैसे यूज़ करना है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो यार प्लीज़ से कर लीजिएगा, bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जैसे ही आप Theme Store ओपन करते हो, यहाँ पे ये Realme UI है और इसमें ये Realme 6 डिवाइस मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो जिन लोगों को भी Realme UI का अपडेट मिला है, ग्लोबल Theme Store यूज़ कर सकोगे। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको वर्जन बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो जो Realme UI के साथ वर्जन आता है वो 6.5 आता है। तो यहाँ पे आपके Theme Store का जो वर्जन है 6.5 होना ज़रूरी है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे यार तो मोस्टली जो थीम है यहाँ पे अभी आपको डाउन लेवल दिखाई देगी, यानी आपको फ्री थीम यहाँ पे दिखाई देगी। तो यहाँ पे आपको सर्च सेक्शन में चले जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च कर लेना है ऑफिशियल यूनिवर्सल थीम। तो यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करोगे, यहाँ पे आपके पास बहुत सारी थीम आ जाएगी। ऊपर आप देख सकते हो एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, एक ऊपर टैग लगा हुआ दिख रहा होगा प्लस। तो ये जो प्लस जिसमें टैग लगा हुआ है यही दोस्तों यूनिवर्सल थीम है और यही आपको ग्लोबल थीम ही बोल सकते हो। तो ये जो थीम है यहाँ पे ये सारी की सारी डिवाइस में एप्लीकेबल हो जाएगी, जैसे कि आप Xiaomi के डिवाइस में देखने को आपको मिलता है। जो Xiaomi के डिवाइस में आपको Theme Store देखने को मिलता है, वो जो थीम है सारी की सारी डिवाइस में एप्लीकेबल होती है। तो आप जब देखोगे तो आप देख सकते हो स्टेरी नाइट ऑफिशियल जो थीम है यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का कुछ इन इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि भाई ये जो थीम है कहाँ कहाँ अप्लाई होती है। तो वैसे भी मैंने इसे डाउनलोड करके रखा है और मैं आपके सामने यहाँ पे अप्लाई करता हूँ। जनरली दोस्तों हम अगर थीम अप्लाई करते हैं तो Realme के डिवाइस, Oppo के डिवाइस में पहले ऐसा होता था कि जो थीम है यार अप्लाई नहीं होती थी। जो नोटिफिकेशन पैनल है, नोटिफिकेशन पैनल में आपको थीम नहीं दिखती थी और यहाँ पे थीम जो है एक वॉलपेपर के रूप में ही मोस्टली यहाँ पे एप्लीकेबल होती थी। तो यहाँ पे अब ये ग्लोबल Theme Store है, जैसे ही मैं आप यहाँ पे देख सकते हो इस थीम को मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ आपके सामने और ये जो Theme Store है आपको Theme Store में ही मिल जाएगी आपके। अब देखो यहाँ पे जो है ये थीम अप्लाई हो गई है यार दोस्तों। और यहाँ पे आपको जैसे ही मैं नोटिफिकेशन दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो नोटिफिकेशन पैनल सारा का सारा यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल प्रोवाइड कर दिया गया है, ग्लोबल थीम यहाँ पे आ चुकी है। और इवन आप नोटिफिकेशन पैनल नहीं, आप डायलर को भी देखोगे यहाँ पे ये भी चेंजेस हो चुका है। जो हम थर्ड पार्टी थीम अप्लाई करके बनाते थे और अप्लाई करते थे तो उसमें भी कुछ ऐसे दिखता था। आप देख सकते हो सेटिंग सेक्शन भी यहाँ पे फुल्ली चेंज हो चुका है।
इवन यहाँ पे आपको जो लॉक स्क्रीन मैगजीन है वो भी यहाँ पे आपको चेंज कर सकोगे, वॉलपेपर भी चेंज हो जाएंगे। इवन यहाँ पे अगर आप चार्जिंग करते हो वो भी यहाँ पे आपको चेंज वॉलपेपर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको मैसेजिंग ऐप में भी चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो चार्जिंग पोर्ट मैंने यहाँ पे लगा दिया है और यहाँ पे चार्जिंग भी चालू है और आप चाहो तो यहाँ पे वॉलपेपर भी चेंज कर सकते हो। लॉक स्क्रीन मैगजीन के जो थर्ड पार्टी थीम थी उसमें मोस्टली हम अप्लाई नहीं कर पाते थे, तो ये जो प्रॉब्लम है अभी सॉल्व हो चुकी है। ग्लोबल Theme Store में ग्लोबल थीम भी आ चुकी है। फिलहाल दोस्तों ग्लोबल Theme Store में बहुत सारी थीम भी है जो कि आप पेड थीम भी यहाँ पे मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे फ्री थीम जो है मुझे यहाँ पे तीन ही मिली है देखने के लिए। तो यहाँ पे तीन जो थीम है मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आप स्क्रीन में देख लीजिएगा। ये सेकंड थीम जो है हम अप्लाई करके देखते हैं, ये भी बहुत ही अच्छी थीम है और ये जो है सारे के सारे सिस्टम में अप्लाई हो जाती है। आप देख सकते हो नोटिफिकेशन पैनल भी कितना अच्छा यहाँ पे दिख रहा है। और यहाँ पे आपको जो डायलर है, डायलर का भी मैं आपको ऑप्शन दिखा देता हूँ। तो डायलर आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाएगा इस थीम को अप्लाई करने के बाद। और मैसेजिंग ऐप भी आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो थीम है मैसेजिंग ऐप में भी अप्लाई हो जाती है। सेटिंग सेक्शन भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सेटिंग सेक्शन इस थीम का कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। फिलहाल यहाँ पे खुशी की बात यह है कि यहाँ पे यूनिवर्सल थीम, ग्लोबल थीम आ चुकी है, बट थोड़ी सी दुख की बात यह भी है कि यहाँ पे जो इसकी क्वांटिटी है फ्री वाली वो कम है। तो इन फ्यूचर यहाँ पे आपको बहुत सारी और भी क्वांटिटी देखने को मिल जाएगी फ्री वाली। ग्लोबल थीम को यहाँ पे यूनिवर्सल थीम को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। आप चाहो तो लॉक स्क्रीन, मैगजीन आइकॉन वगैरह को चेंज नहीं करना है तो वो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। तो फटाफट से दोस्तों सर्च कीजिए, आपका आपके पास 6.5 है Theme Store का वर्जन, तो यहाँ पे आप ग्लोबल थीम भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों ये बात जरूर से याद रखिएगा, ये ColorOS 7 और एंड्रॉयड 10 को ही सपोर्ट करता है, जिसे Realme UI का अपडेट मिला है वो ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ये 6.5 जो है ओल्ड डिवाइसेस में इंस्टॉल नहीं होता। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो के लिए दोस्तों बोलते रहिए, वंदे मातरम।